अक्षरा नायरा और गायतरी एक ही होस्टल में पढ़ने वाली तीन बेस्ट फ्रेंट थी जहां तीनों का अपना अलग-अलग रूम था लेकिन तीनों एक दूसरे के साथ खुब मस्ती किया करती थी अभी अचानक गायतरी को उसके पिता नैतिक का फोन आता है और कुछ दिन गायतरी अपने पिता की साथ रह रही थी जिसके पिता की तवियत थोड़ी ज्यादा खराब थी इसलिए उसे कुछ ज्यादा समय के लिए ही अपने पिता की पास ठेरने का फैसला कर लिया था और इसी तरह काफी लंबा समय गुजर जाता है नैतिक की तवियत भी अब ठीक रहने लगी थी और गायतरी का होस्टल वापस जाने का समय भी आ चुका था इसे दोरान गायतरी होस्टल जाने के लिए निकल पड़ती है और अगले ही दिन होस्टल पहुच जाती है होस्टल पहुचते ही वो सबसे पहले नायरा की रूम में जाती है और फ्रेश हो जाती है इसके बाद नायरा और गायतरी साथ मिलकर अक्षरा के रूम में जाती हैं। और जब अक्षरा के रूम में तीनों मिलकर बाते करें थी, तब ही अचानक टेबल पर रखा कॉलडरिंग का गिलास, गायतरी की ड्रेस में गी जाता है। और इसलिए गायतरी तुरंत अक्षरा की वास्रूम में जाती है और कोई समय बाद ही वहाँ से वापस अपने फ्रेंड्स के पास आ जाती है इसी दोरान गायतरी को पता चलता है कि नायरा और अक्षरा में से किसी एक का बॉइफ्रेंड है इसलिए वो दोनों से ही पूछती ह कि उन में से कौन रिलेशन्शिप में है लेकिन अक्षरा कहती है कि मेरा कोई बॉइफ्रेंड नहीं है वही नायरा भी कहती है कि मेरा भी कोई बॉइफ्रेंड नहीं है लेकिन गायतरी को पता चल चुका था कि नायरा और अक्षरा में से कोई एक जूट बोर रहा है यानि क कि उनमें से किसी एक का बॉइफ्रेंट है वेल दोस्तों कि आप इस तस्वीर को देख कर बता सकते हैं कि नायरा और अक्षरा दोनों में से किसका बॉइफ्रेंट है अगर हां तो आपके पास इस मज़िदार पहेली का जवाब देने के लिए दस सेकंड का वक्त है और आपका यह समय सुरू होता है अब दोस्तों गायतरी को पता चल जाता है कि अक्षरा और नायरा में से नायरा का बॉइफ्रेंट है क्योंकि अगर आप इस तस्वीर को गौर से देखेंगे तो नायरा के वाश्रूम में जितनी भी चीज़े थी उन में से एक मैन फेश वाश भी था जब गायतरी होस्टल में एंटर होते ही प्रेस होने के लिए नायरा के वाश्रूम में गई थी अब उसने नायरा के वाश्रूम में मैं फेश वाश देखा था जिसे देखकर वो समझ जाती है कि अक्षरा और नायरा दोनों में से नायरा का ही बॉइ झाल करेंगे?